नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नम्रता और आप सभी लोगों का beauty tips Namrata channel पर स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपने सफ़ेद बालों से? आप अपने बालों को काला करना चाहते हैं, वो भी बिल्कुल नेचुरल तरीके से और बिना किसी साइड इफेक्ट के? यदि हाँ तो ये वीडियो पूरा देखना। तो दोस्तों, बालों को लंबा काला घना बनाने के लिए हमें क्या करना होगा? सफ़ेद बालों को काला करने के लिए आपको लेना होगा चाय की पत्ती। ये चाय की पत्ती आपको अपनी किचन पे ही मिल जाएगा। मैं बिल्कुल सिंपल सा नुस्खा बताऊंगी, इसमें ज़्यादा खर्चा भी नहीं होगा आपका। तो आपको क्या करना होगा, चाय की पत्ती लेना होगा। दोस्तों, चाय की पत्ती में होता है कैफीन। कैफीन आपके बालों की जड़ों के इन्फेक्शन को ख़त्म करता है, आपके बालों को जो कलर होता है, सफ़ेद कलर होता है, उसको काला करने में बहुत तेज़ी से मदद करता है। हम क्या करेंगे, एक भगोना लेंगे और इसमें डाल देंगे एक गिलास पानी। और अब इस एक गिलास पानी में हम डाल देंगे दो छोटे चम्मच चाय की पत्ती। दोस्तों, आप इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई करना, आप देखेंगे कि आपके बाल धीरे-धीरे काले हो जाएंगे, धीरे-धीरे आपके सफ़ेद बालों का रंग गाढ़ा होता जाएगा, यानी कि काला होता जाएगा। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच चाय की पत्ती डाल दी है और अब इसको हम रख देंगे उबलने के लिए, यानी कि खौलाने के लिए। दोस्तों, ये चाय की पत्ती आप इसमें क्या करें, एक उबाल आने दीजिए तेज आंच पे, और उसके बाद में आप गैस की फ्लेम है, जो आंच है, उसको आप सिम कर दें। सिम आंच पर इसको आप पकाएंगे तो इसके सारे पोषक तत्व और इसका सारा कलर हमें पानी में मिल जाएगा। दोस्तों, ये जो चाय की पत्ती है आपके बालों को चमकीला, शानदार, सुंदर, लंबा और बाल, यानी कि अगर आपके दो मुँह बाल होंगे तो उनको भी ये सही करेगा, बिल्कुल कंडीशनर की तरीके से काम करेगा आपके बालों में। आपके अगर बाल सफ़ेद नहीं हुए हैं तो आज समय आपके बालों को सफ़ेद भी नहीं होने देगा, मैं आपको बता दूं, अगर आप इसका यूज करेंगे तो। यहाँ पे इसमें एक उबाल आ चुका है, अब इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है और ये हल्दी पाउडर आपके बालों की जड़ों को मजबूत करेगा, आपके नए बाल उगाने में तेज़ी से मदद करेगा और आपके जो स्कैल्प है, स्कैल्प में इन्फेक्शन नहीं होने देगा ये, क्योंकि ये होता है एंटीबायोटिक, ये जो हल्दी पाउडर होता है, और साथ ही साथ आपके बालों को काला भी करेगा ये हल्दी पाउडर। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है और दो चम्मच मैंने चाय पत्ती डाल दी है। अब इसको हम तब तक पकाएंगे जब तक कि ये एक गिलास पानी आधा गिलास ना रह जाए, यानी कि जब तब तक पकाना है जब आधा गिलास पानी रह जाए तब इसको हमें उतार लेना है गैस से। तो चलिए इसको हम पकने देंगे सिम आंच पर।
दोस्तों, आप इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई करना। आप देखेंगे थोड़े ही दिनों में आपके बाल काले हो जाएंगे, सिल्की हो जाएंगे, शाइनी हो जाएंगे, बालों की सारी प्रॉब्लम समाप्त हो जाएगी। अगर आपके बाल दो मुँहे हैं या फिर आपके बालों में रूसी वगैरह है तो वो भी सही हो जाएगा। झड़ते बालों को भी ये सही करता है, बालों का झड़ना बंद करता है। आप इसे ट्राई तो करना, आपके बाल ऐसे हो जाएंगे जैसे कि आप पार्लर में घूम के आए हैं, यानी कि पार्लर में आप हेयर स्पा लेकर के आए हैं, बिल्कुल बढ़िया से बाल आपके हो जाएंगे। तो चलिए अब हमें करना क्या है, ये हमारा जो काढ़ा है ये बन करके बिल्कुल तैयार हो चुका है। काढ़ा नहीं, नुस्खा। ये दोस्तों बालों का काढ़ा हम इसको बोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए ये बिल्कुल आधा गिलास पानी रह गया है इसका। अब हम इसको गैस के फ्लेम से हटा लेते हैं। अब इसको हम जो ये पानी है इसमें अब हम क्या डालेंगे, चलिए ये बन के तैयार हो गया है। अब इसमें हमें डालना है, इसको हमें ठंडा नहीं होने देना है, ठंडा हमें बिल्कुल नहीं होने देना है इसको। इसमें हमें ऐसे ही गर्म पानी में इसमें हमें डाल देना है दो चम्मच कॉफ़ी, कॉफ़ी पाउडर। तो यहाँ पे मैंने दो कॉफ़ी के पाउच लिए हैं और इसका पाउडर हम इसमें डाल देंगे। दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कॉफ़ी से बालों का रंग जो कैसा होता है, काला हो जाता है, आपके ग्रे बाल काले हो जाएंगे। आप इसे ट्राई तो करके देखिएगा, आपके सफ़ेद बाल काले हो जाएंगे। ये बहुत ही ज़्यादा गजब का कारगर नुस्खा है और इसको मैंने आजमाया भी है। तो चलिए यहाँ पे मैंने दो चम्मच कॉफ़ी डाल दिया है इसमें। और अब इसके बाद में हमें इसमें और सामग्री क्या डालनी है वो भी मैं आपको बताती हूँ। दोस्तों सारी नेचुरल चीज़ों का हम यूज कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इससे, और इससे आपके बालों को कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा, आपके बालों में कोई भी हानि नहीं पहुंचेगा। और आप देखना आपको कोई भी डाई वगैरह लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तरीका भी आप देख लेना, इसके लिए आप पूरी वीडियो देखना। तो चलिए इसको मैंने थोड़ा सा घुमा दिया है, यानी हिला दिया है। अब इसके बाद में इसमें हम डालेंगे दो चम्मच, दो छोटे चम्मच आंवला पाउडर। आंवला पाउडर आप सभी लोग जानते हैं, ये बालों को बिल्कुल चमकीला बनाता है, बालों का रंग भी काला करता है, बिल्कुल मतलब डाई के तरीके से आपके बाल काले कर देगा। जैसे आप लोग डाई करते हैं ना मार्केट की, तो उसमें तो बहुत सारे केमिकल होते हैं, लेकिन ये बिल्कुल नेचुरल डाई आपकी बनकर के तैयार होगी और नेचुरल तरीके से आपके बालों को ये काला करेगी। आप इसको करके जरूर देखना। वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक भी कर देना, नहीं तो फिर आप भूल जाते हैं दोस्तों। और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करिए, आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते, भूल जाते हैं दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लिया करिए और वीडियो को लाइक किया करिए, दोस्तों में शेयर किया करिए, मुझे भी अच्छा लगता है। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताया करिए कि आपको फ़ायदा मिला है या नहीं।
तो चलिए अब इसको हम क्या करेंगे, इसको दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। मिलाने के बाद में मिक्स करके, यानी कि इसमें आंवला पाउडर और कॉफ़ी भी डाल दिया है, इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है और दो मिनट बाद इसको हम छान लेंगे। तो चलिए इसको हमें कैसे छाना, मैंने यहाँ पे मोटे तार की छन्नी ली है, बिल्कुल महीन छन्नी आप ना लें, मोटे तार की छन्नी लें और इसको अच्छे से आप छान लें। ये बहुत आसान तरीके से छन जाता है। दोस्तों अगर आपने इस नुस्खे को एक बार ट्राई कर लिया तो आप मुझे धन्यवाद भी करेंगे और साथ ही साथ आपको ये नुस्खा बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन लगेगा और बहुत ही ज़्यादा यूजफुल लगेगा, क्योंकि इससे आपके बालों को कोई हानि नहीं पहुंचेगी। तो ये देखिए इस तरीके से आप दबा दबा करके इसका सारा जूस निकाल लीजिए और ये जो पैक बच गया है ये तो इसका क्या करें, आप इसका पेस्ट बना लें मिक्सी से और इसको दही वगैरह में मिला करके आप अपने बालों में इसका पैक लगा लीजिए कभी भी जब आपकी इच्छा हो। तो आप चाहें तो दही के साथ लगा लें या फिर आप इसका पैक ऐसे ही पीस करके लगा लीजिए। अब हमें क्या करना है, ये हमें इसका सारा पानी यानी कि सारा जूस मिल चुका है। अब इसके बाद में हम इस पानी को क्या करेंगे, इसको हम डिवाइड करेंगे आधा आधा, यानी कि पूरे पानी को हमें आधा आधा करना है बराबर क्वांटिटी में। तो चलिए इसको हम दूसरी कटोरी में आधा आधा कर लेंगे। आप चाहें तो इस पानी को एक साथ में बना करके इसको स्टोर भी कर सकते हैं फ्रिज में, कोई प्रॉब्लम नहीं है और इसका कहीं फ़ायदा बिल्कुल कम भी नहीं होगा। आपको सारे पोषक तत्व तो फ्रिज में स्टोर करने के बाद भी आपको मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे मैंने आधा आधा कर लिया है। अब इसके बाद में हमें क्या करना है, इसमें मिलाना है शैम्पू। तो चलिए एक कटोरी के पानी में हम शैम्पू मिला देंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है क्लिनिक प्लस का शैम्पू। आपके पास में जो आप शैम्पू यूज करते हो अपने बालों में तो आप वो वाला शैम्पू ले लें। तो यहाँ पे मैंने लिया है क्लिनिक प्लस, तो यहाँ पे मैं डाल दूंगी एक पाउच शैम्पू। तो अगर आप अपने घर में ले रहे हैं तो एक पाउच डाल सकते हैं, दो पाउच डाल सकते हैं। अगर आप चम्मच से नापें तो आप एक चम्मच या फिर दो चम्मच शैम्पू इसमें डाल सकते हैं। कहने का मतलब है शैम्पू कम ज़्यादा चल सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे मैंने एक पाउच पूरा शैम्पू इसमें डाल दिया है। दोस्तों ये नुस्खा बिल्कुल बेहतरीन है, आपके बाल बिल्कुल एक्टर जैसे हो जाएंगे, जैसे कि आप लोग देखते हैं टीवी वगैरह में, पिक्चर वगैरह में आप देखते हैं एक्टर लोगों के बाल कितने अच्छे चमकीले शाइनिंग दार होते हैं, लंबे काले घने एकदम दिखते नहीं एकदम से, बिल्कुल आप लोगों को ऐसा दिखता है बिल्कुल क्या बात है, आप लोगों को मुँह से निकलता है क्या बात है, बाल कितने अच्छे हैं। तो आपके बाल बिल्कुल इसी तरीके से हो जाएंगे, आप एक बार ट्राई तो करिए। तो यहाँ पे मैंने शैम्पू डाल दिया है। अब आपको इसको यूज कैसे करना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो आपको करना क्या है, इसको अच्छे से मिक्स करिए और आप इसको सबसे पहले आप अपने बालों में इस शैम्पू को लगाइएगा। इसको अच्छे से बालों की जड़ों में, बालों की लेंथ में, बालों, पूरे बालों में आप इसको अच्छे से अच्छे से लगा करके पाँच मिनट के लिए मसाज करिए और मसाज करने के बाद में आप अपने बालों को धो लें पानी से अच्छे से। यानी कि इसको लगा करके आपको छोड़ना बिल्कुल नहीं है, मात्र आपको सीधा इसको लगाना है और लगा करके बालों की जड़ों में अच्छे से आपको स्कैल्प पर मसाज करनी है और यानी कि पाँच से दस मिनट आप मसाज करिए और उसके बाद आप अपने बालों को साफ कर लीजिए अच्छे से। अब इसके बाद में क्या करना है, आपको उसी रात में ये शैम्पू जब लगा लिया है, शैम्पू लगा करके बाल धो लीजिए। अब फिर आपको करना क्या है, ये दूसरी जो कटोरी है इसमें हम डाल देंगे कैस्टर ऑयल यानी कि एरंडी का तेल। ये देखिए, एरंडी का तेल आपके बालों को बढ़ाने में यानी लंबा करने में बहुत तेजी से मदद करता है, साथ ही साथ सफ़ेद बालों को काला करने में मदद करता है। तो मैंने यहाँ पे करीबन डेढ़ चम्मच डाल दिया है एरंडी का तेल यानी कि कैस्टर ऑयल। अब इसके बाद में हम इसमें डालेंगे दो छोटे चम्मच, यानी कि डेढ़ चम्मच, डेढ़ छोटा चम्मच मैंने डाल दिया है इसमें एरंडी का तेल। और अब दो छोटे चम्मच डाल देंगे हम सरसों का तेल, जो मस्टर्ड ऑयल। ये देखिए, यहाँ पे मैंने सरसों का तेल दो चम्मच ले लिया है। सरसों का तेल भी हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है और हमारे बालों को स्वस्थ रखता है, हमारे बालों को बिल्कुल भी किसी भी प्रकार से नुकसान नहीं पहुंचाता है और आपके बालों की सारी प्रॉब्लम को समाप्त करने में बहुत तेज़ी से मदद करेगा ये मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल। अब ये दोनों तेलों को अच्छे से इस पानी में मिक्स कर देंगे और अब आपको इसको लगाना कैसे है वो भी मैं आपको बताती हूँ। इसको आप क्या करेंगे, इसको आप रात में सोने से पहले, सुबह आप शैम्पू करेंगे बालों में और रात में सोने से पहले आप इस तेल से अपने बालों में अच्छे से लगाएंगे, बालों की जड़ों में लगाएंगे, बालों की लेंथ में लगाएंगे अच्छे से और लगा करके 10 मिनट तक आप लगातार इसका मसाज करिए अपने बालों की जड़ों में, क्योंकि ये जब आपके बालों की जड़ों में जाएगा तो आप देखना ये गंजे सिर पर भी बालों का ग्रोथ करेगा, नए बाल उगाने में बहुत तेजी से मदद करेगा ये मेरा नुस्खा। और साथ ही साथ आपके जो बाल है काले घने लंबे सिल्की शाइनी कर देगा ये मेरा नुस्खा। तो आप इस तेल को अच्छे से लगा करके मसाज करने के बाद में छोड़ दीजिए रात भर के लिए और उसके बाद में सुबह नॉर्मल पानी से साफ कर लीजिए और किसी भी माइल्ड शैम्पू से आप अपने बालों को साफ कर लीजिए। वैसे मैं तो यही बोलूँगी आप आयुर्वेदिक शैम्पू यूज किया करिए जिससे कि आपके बालों में कोई भी हानि ना पहुंचे। तो आप इस नुस्खे को हफ्ते में अगर दो बार भी करते रहेंगे तो आप देखना आपके बाल धीरे धीरे बिल्कुल नेचुरल तरीके से काले हो जाएंगे और आपको किसी भी डाई, किसी भी क्रीम, किसी भी ऑयल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। आप इसे ट्राई तो करिए, आपको किसी भी खुशबूदार तेल, ये खुशबूदार लिक्विड, कुछ भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप इसको ट्राई करिए, आपके बालों के देखना कैसे मजबूत हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए। मैं सर नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए।